Hey guys, this is Ronak और आज हम बात करने वाले एक Smartwatch के बारे में जो कि अंडर टू थाउजेंड रुपीज़ में काफ़ी सारे फीचर्स के साथ आती है। तो यहाँ पे आज हमारे पास है Hammer Pulse 3.0 जो कि आपको ब्लूटूथ कॉलिंग के साथ आती है। तो इसमें आपको एक माइक्रोफोन और एक स्पीकर मिल जाता है। तो आगे हम उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो अगर आपका बजट टू थाउजेंड रुपीज़ है और आपको इस तरीके की Smartwatch परचेस करनी है तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पता चले कि क्या आपको ये वाली Smartwatch लेनी चाहिए या फिर नहीं। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और ऐसे ही टेक वीडियो के लिए हमारे चैनल को नीचे जाके सब्सक्राइब करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे आपको कुछ ऐसा बॉक्स मिल जाता है, Hammer Pulse 3.0 लिखा है, द गेम चेंजर और एक्सपीरियंस द पावर ऑफ 3.0 लिखा हुआ है। ब्लैक कलर में हमारी Smartwatch आपको मिलेगी। पीछे कुछ डिटेल लिखी हुई है जहाँ पे सिक्स मंथ्स की आपको वारंटी मिल जाती है, तो ये एक अच्छी बात है। चलिए अभी हम देखते हैं इसमें क्या-क्या फीचर्स है। तो यहाँ पे फ़ोन कॉल मैनेजमेंट है, टेक म्यूज़िक विथ यू यानी कि म्यूज़िक कंट्रोल कर सकते हो, स्लीप क्वालिटी आप मॉनिटर कर सकते हो, हार्ट रेट मॉनिटर है, स्टेप काउंटर है और मैसेज रिमाइंडर है। तो ये कुछ हाइलाइट्स है। तो इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि कैसी आपको ये Smartwatch मिलती है अंडर टू थाउजेंड रुपीज़ में। तो यहाँ पे स्लाइड करने के साथ एक और बॉक्स अंदर निकल जाएगा। तो यहाँ पे भी Hammer Pulse 3.0 लिखा हुआ है। तो चलिए इसको भी ओपन करके देखते हैं कि क्या कंटेंट आपको इसके अंदर मिल जाता है। तो यहाँ पे ओपन करने के साथ आपको दो चीज़ें मिलती है, एक तो हमारी Smartwatch और दूसरा है मैग्नेटिक केबल जो कि आपको चार्जिंग के लिए हेल्प करेगा। तो ये केबल आपको संभाल के रखना है ताकि आप इसको चार्ज कर पाओ आराम से। तो ये हमारी Smartwatch और कुछ इंस्ट्रक्शन लिखे हुए जो कि आपको फॉलो करने हैं उस पर। उसके साथ आपको यहाँ पे दो कार्ड वगैरह मिल जाते हैं जिसमें एक यूज़र मैनुअल है और दूसरा आपको वारंटी रजिस्ट्रेशन के लिए डिटेल दी हुई है, तो आप वो पढ़ सकते हो। तो काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जाती है। चलिए अब हम बात करते हैं हमारी वॉच के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लैक कलर में हमारी Smartwatch है, तो काफ़ी यहाँ पे अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ दिख रही है। तो अभी हम बात करेंगे इसके बारे में डिटेल में। तो यहाँ पे अगर फर्स्ट इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ब्लैक कलर में पूरी हमारी Smartwatch है। इसमें आपको 20 एम एम के स्ट्रैप मिल जाते हैं जो कि सिलिकॉन बेस है और काफ़ी अच्छी यहाँ पे क्वालिटी आपको मिल जाती है, जिसको आप इजीली रिमूव कर सकते हो और अगर आपको चेंज करना है तो आप आराम से इसको चेंज कर पाओगे। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन है वो स्टिकर निकाल देता हूँ और ये आप देख सकते हो कि कुछ इस तरीके की आपको 1.69 इंच की एच डी डिस्प्ले मिलने वाली है। पूरी बॉडी यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट की बनी हुई है, पीछे आपको यहाँ पे प्लास्टिक मिल जाता है। उसके साथ आपको स्पीकर ग्रिल, आपको माइक्रोफोन, सेंसर और आपको चार्जिंग के पॉइंट मिल जाते हैं। तो ओवरऑल इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। जिस प्राइस में ये आती है मुझे इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी। यहाँ पे आपको साइड में एक बटन मिल जाता है जो कि आपको मल्टीपर्पज़ बटन है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी हुई है। पीछे की भी आपको बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। चलिए इसको ऑन करते हैं। तो यहाँ पे थोड़ी देर आपको लॉन्ग प्रेस करना है बटन और ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा और हैमर की ब्रांडिंग आ गई। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस तरीके की आपको डिस्प्ले मिलने वाली है जो कि इंच की एच डी डिस्प्ले है, जो कि काफ़ी अच्छी डिस्प्ले है, जिसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पे पहनने के साथ आप देख सकते हो कि काफ़ी अच्छी दिख रही है। ये वॉच आपको यूनिसेक्स मिल जाती है, मेल फीमेल दोनों इसको यूज़ कर सकते हैं और देखने में काफ़ी अच्छी दिख रही है और काफ़ी कंफर्टेबल भी है। तो मुझे तो इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी, आपको कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। चलिए अब हम बात करते हैं इसके फीचर्स के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कुछ इस तरीके की आपको डिस्प्ले मिल जाती है, फुल टच स्क्रीन डिस्प्ले है। यहाँ पे वॉच फेसेस आपको कुछ चार तरीके के मिल जाते हैं और आपको एप्लीकेशन में काफ़ी सारे मिल जाते हैं जो कि आप कस्टमाइज़ कर सकते हो। मैं आगे उसके बारे में बताऊंगा। आप नीचे डाउन करते हो तो आपको कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं, आपको स्लीप के लिए मिल जाता है, आप सिनेमा के लिए चेंज कर सकते हो। यहाँ पे मेनू स्टाइल आप दो तरीके की कर सकते हो, आपको वेदर मिल जाता है, टॉर्च का ऑप्शन है और आप ब्राइटनेस वहाँ से अप और डाउन कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके की आपको ये डिस्प्ले मिल जाती है। तो इस तरीके का आपको मेनू दिया हुआ है। सेटिंग में जाओगे तो ब्राइटनेस, फ़ोन ऑन ऑफ कर सकते हो, यानी कि आपको कॉल करना है नहीं करना है, शेक ऑन कर सकते हो, ऑफ कर सकते हो, डू नॉट डिस्टर्ब मोड है, थिएटर मोड है, उसके साथ आपको डायल चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है, पावर ऑन ऑफ, काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाती है। उसके साथ अगर मैं उस साइड की ओर करूँ तो यहाँ पे आपको स्टेप काउंटर मिल जाता है। उसके साथ आपको यहाँ पे स्लीप मॉनिटरिंग का ऑप्शन दिया हुआ है। उसके बाद आपको हार्ट रेट सेंसर का ऑप्शन दिया हुआ है जो कि आप सेंस कर सकते हो। उसके साथ फ़ोन का ऑप्शन है जो आगे हम बात करेंगे। यहाँ पे आपको बीपी का ऑप्शन पे मिल जाता है तो वो भी आप यहाँ पे मेजर कर सकते हो। एस पी ओ टू का सपोर्ट दिया हुआ है तो ये भी आप मेजर कर सकते हो। वेदर का ऑप्शन भी यहाँ पे अवेलेबल है। उसके साथ आपको अगर म्यूज़िक कंट्रोल करना है तो आप यहाँ पे म्यूज़िक भी कंट्रोल कर सकते हो। तो काफ़ी सारे फीचर्स यहाँ पे मिल जाते हैं। अगर इसके मेनू की बात करूँ तो यहाँ पे राइट स्वाइप करोगे तो पूरा आपको मेनू मिल जाता है और ये आप देख सकते हो कितना फ्लूइड टच स्क्रीन है। मुझे बहुत अच्छा लगा इसकी टच की क्वालिटी। यहाँ पे आपको एक्सरसाइज मोड आठ तरीके के मिल जाते हैं तो वो भी आप यहाँ पे लगा के अपनी एक्सरसाइज कर सकते हो। यहाँ पे फ़ोन का ऑप्शन है, आपको जो बीपी यहाँ पे भी मिल जाता है, एस पी ओ टू मिल जाता है, वेदर मिल जाता है। यहाँ पे मैसेजेस में आपकी सारी नोटिफिकेशन आएगी। शटर का बटन दिया हुआ है तो आप इसमें शटर बटन यूज़ कर सकते हो। म्यूज़िक कंट्रोल है, यहाँ पे आपको स्टॉप वॉच मिल जाती है, अलार्म मिल जाता है, काउंटडाउन के लिए ऑप्शन मिल जाता है, फ्लैश लाइट है। सेटिंग में भी वो सारे सेटिंग है जो पहले हमने देखे। तो ओवरऑल यहाँ पे मेनू काफ़ी अच्छा है। अगर ये लिस्ट व्यू को आपको चेंज करना है तो आप एक और मोड में जा सकते हो। तो यहाँ पे हनी कॉम्ब मोड है, तो कुछ इस तरीके से आपको ये मेनू मिल जाएगा जो कि देखने में काफ़ी अच्छा दिख रहा है और मुझे भी काफ़ी पसंद आया। तो कुछ इस तरीके से आप मेनू को कस्टमाइज़ कर सकते हो। यहाँ पे काफ़ी अच्छे फीचर्स के साथ आपको ये Smartwatch मिल जाती है और इसकी एप्लीकेशन भी है जिसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि आपको ये सारे फीचर्स कैसे लगे और आपको इसमें से बेस्ट फीचर कैसा लगा। यहाँ पे पीछे माइक्रोफोन और स्पीकर दिया हुआ है जिसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे, कैसे कॉलिंग करना है वो सारी डिटेल में हम बात करेंगे।
तो यहाँ पे अब हम बात करते हैं इसकी एप्लीकेशन के बारे में। तो यहाँ पे आपको द फीट ऐप मिल जाती है एंड्रॉयड और आईओएस दोनों के लिए। तो यहाँ पे ओपन करने के साथ आपको स्टेप्स के लिए, स्लीप के लिए, हार्ट रेट सेंसर के लिए सब मेनू मिल जाते हैं। तो आप अगर डिटेल में देखना चाहते हो तो आप इसके होम पेज पर भी ये सारी डिटेल देख सकते हो। उसके साथ यहाँ पे आपको नीचे तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, जहाँ पे सेकंड ऑप्शन में हमारी स्मार्ट वॉच के बारे में है। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो हमारी Pulse 3.0 यहाँ पे दिख जाएगी और कनेक्टेड ऑप्शन है, बैटरी परसेंटेज यहाँ पे दिया हुआ है। उसके साथ आपको वॉच फेसेस मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो चार वॉच फेसेस है और नीचे आपको मोर वॉच फेसेस का ऑप्शन दिया हुआ है। तो ये काफ़ी सारे वॉच फेसेस के साथ आती है। तो यहाँ पे आप इसमें से कस्टमाइज़ कर सकते हो और अपनी वॉच में डाल सकते हो। उसके साथ यहाँ पे नोटिफिकेशन है, तो काफ़ी सारी नोटिफिकेशन यहाँ पे ऑन है और ये सारी नोटिफिकेशन जैसे ही कनेक्ट होगा आपके स्मार्ट वॉच पे मिल जाएगी। अलार्म्स यहाँ पे आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। उसके साथ आपको शटर का यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है। तो अगर आपको इस स्मार्ट वॉच से फ़ोटो वगैरह खींचना है तो आप इसको as a shutter button use कर सकते हो। तो ये काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो यहाँ पे देख सकते हो शटर बटन पे जैसे क्लिक किया, ये काउंटडाउन स्टार्ट हो गया और ये फ़ोटो खींच गई। तो कुछ इस तरीके से आप इसको एज अ शटर बटन भी यूज़ कर सकते हो। तो ये काफ़ी कन्वीनियंट और काफ़ी अच्छी चीज़ है। उसके बाद यहाँ पे आपको फेवरेट कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिल जाता है जो कि आपके स्मार्ट वॉच में दिखेगा। तो टोटल आठ कॉन्टैक्ट आप अपनी स्मार्ट वॉच में डाल सकते हो। तो यहाँ पे आपको सिंपली इस पर प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो भी आठ जन के मोबाइल नंबर्स आपके स्मार्ट वॉच में चाहिए आप सिलेक्ट कर दीजिए। उसके साथ आपको यहाँ पे डन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही डन करोगे ये अपलोडिंग स्टार्ट करेगा और टोटल आठ आप अपने स्मार्ट वॉच पे नंबर देख सकते हो जहाँ पे आप स्पीड डायल कर सकते हो। तो यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है फ़ोन का, जहाँ पे कॉल रिकॉर्ड का ऑप्शन है, उसके साथ आपको डायल पैड का ऑप्शन है, तो नंबर पता है तो आप डायल कर सकते हो। और कॉन्टैक्ट में जाओगे तो आपने जो आठ जन के नंबर सिलेक्ट किए वो यहाँ से आप डायरेक्टली कॉल कर सकते हो। यहाँ पे ध्यान में ये रखने वाली बात है कि अगर आप कॉल करने जा रहे हो तो ऑटो सिम सिलेक्शन का ऑप्शन ऑन होना चाहिए, तो ऑटोमेटिकली ये कॉल कर देगा, वरना आपको बार-बार अपना सिम सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो ये आपको ध्यान में रखने वाली बात है। और माइक्रोफोन और स्पीकर की डिटेल में हम आगे बात करेंगे। यहाँ पे एप्लीकेशन में और कुछ चीज़ें की बात करूँ तो अदर का ऑप्शन दिया हुआ है जिसमें काफ़ी सारे सेटिंग्स आप कर सकते हो, जैसे कि फाइंड डिवाइस का ऑप्शन है, टाइम फॉर्मेट आपको चेंज करना है, यूनिट सिस्टम चेंज करना है, डू नॉट डिस्टर्ब मोड है, रिमाइंडर टू मूव यहाँ पे दिया हुआ है, कंटिन्यूस हार्ट रेट आप ऑन कर सकते हो, लैंग्वेज चेंज कर सकते हो, ऑटो लॉक आपको यहाँ पे चेंज करना है तो आप कर सकते हो, क्विक व्यू का ऑप्शन है, उसके साथ ड्रिंक वाटर रिमाइंडर का ऑप्शन दिया हुआ है, वेदर का ऑप्शन दिया हुआ है, टेम्परेचर चेंज करना है तो आप कर सकते हो। यहाँ पे आपको साइकोलॉजी साइकिल रिमाइंडर का ऑप्शन भी दिया हुआ है जो कि एक यूनिक चीज़ है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे सेटिंग्स आपको मिल जाते हैं, अपने अकॉर्डिंग आप चेंज कर सकते हो। अपग्रेड में आपको वर्जन दिखाएगा कि कौन सा है। उसके साथ यहाँ पे आपको प्रोफाइल का ऑप्शन दिया हुआ है जहाँ पे आप अपनी प्रोफाइल, आपका गोल, वो सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हो। तो ओवरऑल इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और काफ़ी एप्लीकेशन भी अच्छी यहाँ पे मिल जाती है।
तो मुझे तो ये एप्लीकेशन काफ़ी इजी टू यूज़ लगी। और यहाँ पे अगर आपको मैं और डिटेल की बात करूँ तो आगे जो मेनू है उसमें आपको स्टैम्प में जाके आप पूरा वीक पूरा मंथ का डिटेल यहाँ पे ले सकते हो, तो जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। इसमें आपको जितना भी बैकग्राउंड का डेटा देखना है आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपकी Smartwatch क्या क्या डिटेक्ट कर रही है और क्या कैसे डिटेक्ट कर रही है, वो सारी डिटेल यहाँ पे मिल जाएगी। आउटडोर रनिंग में यहाँ पे आपको जीपीएस लोकेशन का ऑप्शन भी दिया हुआ है, तो ये भी एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि आपको ये एप्लीकेशन कैसी लगी। अब हम बात करते हैं कि इसकी जो माइक्रोफोन और स्पीकर की क्वालिटी है वो कैसी है। तो यहाँ पे मैं कुछ सैंपल आपको सुनाऊंगा और आप जज कीजिए कि इसकी माइक्रोफोन और स्पीकर की क्वालिटी कैसी है।
आपका वर्तमान डेटा बैलेंस एक दशमलव पाँच जीबी है, जो आपके एक दशमलव पाँच जीबी दैनिक डेटा कोटा में से बचा हुआ है और ये चौबीसवीं जून दो हजार बाईस एक इक्कीस ए एम पर रिन्यू होगा।
तो अभी आप जो ऑडियो सुन रहे हो वो आपको Hammer 3.0 के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड की गई ऑडियो है। तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि इस पे आप क्या कॉलिंग कर पाओगे या फिर नहीं, कैसा आपको ऑडियो लग रहा है, ज़रूर से नीचे कमेंट करके बताना। तो यहाँ पे अगर इसकी स्पीकर और माइक्रोफोन की क्वालिटी की बात करूँ तो मुझे तो काफ़ी इंप्रेसिव लगी और काफ़ी कन्वीनियंट है इसको यूज़ करके किसी के साथ बात करने के लिए, सामने वाले को क्लियर वॉइस से सुनाई देता है। उसके साथ अगर इसके कुछ और फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको ब्लूटूथ 5.0 मिल जाता है कनेक्टिविटी में, और यहाँ पे आपको I P sixty seven water resistant मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो आप यहाँ पे इसको पहन के स्विमिंग पूल में भी जा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पे अगर मैं इसकी बैटरी लाइफ की बात करूँ तो यहाँ पे आपको टू ट्वेंटी एम एच की बैटरी दी हुई है जो कि करीबन छः से सात दिन टिपिकल यूज़ पे आप यूज़ कर पाओगे, यानी कि नॉर्मल यूज़ पे। अगर आप फुल फ्लैश इसको ब्लूटूथ कॉलिंग के साथ यूज़ करते हो तो आपको दो से तीन दिन का यहाँ पे बैटरी बैकअप प्रोवाइड हो जाएगा और इसको फुल चार्ज होने में करीबन दो घंटे लगते हैं। तो ओवरऑल इसकी बैटरी लाइफ भी काफ़ी अच्छी है। तो अगर आपको इस तरीके की 2000 में कोई Smartwatch परचेस करनी है तो मैं डेफिनेटली इसको आपको रिकमेंड करूँगा और ये जियो मार्ट पे आपको अवेलेबल हो जाएगी। तो अगर आपको परचेस करना है लिंक मैं नीचे दे दूंगा, आप वहाँ से उसको परचेस कर सकते हो। तो अगर मैं इसको ओवरऑल रेटिंग देना चाहूँ तो इसको मैं रेटिंग दूंगा 4.5 आउट ऑफ 5। तो अगर आपको परचेस करनी है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ऐसे ही टेक वीडियो के लिए हमारे चैनल को नीचे जाके सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं हम कुछ ऐसे एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय।